Hello friends, इस वीडियो में हम एक simple सा calculator बनाएंगे switch case को use करके तो first of all मैं इसका थोड़ा सा code लिख लेता हूँ Later on मैं इसका थोड़ा सा advanced concept भी आपको बताऊंगा कि कैसे हम do while loop लगा करके इसको ज़्यादा interactive कर सकते हैं तो first of all हम दो numbers लेकरके एक simple सा calculator बना लेते हैं switch case का use करके तो मुझे कुछ initialization करनी होंगी और declaration for example a equal to 5 और b equal to 3 यह जैसे ठीक है और उसके बाद एक character लेना पड़ेगा ch जिससे मैं choose कर पाऊँगा मतलब कि scan कर पाऊँगा जो भी user input डालेगा अब मुझे क्या करना है कि सबसे पहले कुछ options जो user को दिखेंगे वो show करना है तो printf यहां लिखना है उसके बाद यहां बंदे को options choose करने के लिए सबसे पहले add और फिर backslash and और इसके पीछे लिख दाना है one one option क्या होगा फास्ट option add और second option क्या रहेगा subtract third option रहेगा multiply और fourth option रहेगा subtract का difference का divide ठीक है और इसके बाद मैं एक उसको मैसे ही डाल दूँगा यहां पर printf choose one option ठीक है तो अब वो क्या करेगा कोई नो कोई character press करेगा और जैसी वो character press करता है मैं उसको scan कर दूँगा scanf %c और इसको m%ch के अंदर में store कर दूँगा simply अब इसके बाद क्या होगा उसने जो character डाला अब मुझे उसको use करके switch case के अंदर यह find out करना है कि कौन सा option उसने choose किया और उसके हिसाब से मुझे उसका operation perform करना है तो मैं यहां क्या लिख दूँगा switch और यहां पर उसने जो character डाला है वो डाल दूँगा ठीक है जो भी character होगा उसके different different में आप cases बनाऊंगा case one क्या रहेगा अगर case one मतलब यह हुआ कि उसने अगर character one choose किया है ठीक है तो इसका मतलब क्या हुआ वो addition चाहता है तो मैं यहां लिख दूँगा printf addition is addition जो है वो equal to percent d कर दूँगा और यहां पर उसको output में क्या दे दूँगा कि a plus b a plus b को add करके उसको यहां दिखा दूँगा और उसके बाद break नाम की statement लिखूँगा ताके switch case से बाहर निकल जाए मतलब switch जो इसका यह area ना इससे बाहर निकल जाओंगा अगर मैंने break लिखा होगा ठीक है तो क्योंके आप next statement में execute नहीं करना चाहता अगर for example उसने one की जगा two डाला मतलब कि one नहीं डाला बलके two डाला या फिर three four ठीक है इन में से कोई भी डाल देता है अगर one नहीं डाला तो two डालेगा two नहीं डाला तो three डालेगा three नहीं डाला तो four डालेगा फिर उसके बाद क्या आगया division डिवीजन में क्या रहेगा a divided by b multiplication में a multiplied by b और subtraction में a minus b ठीक है और अगर for example उसने इन में से एक भी नहीं यूज की एक भी की प्रेस की तो हम कुछ और पी की तो default होगा तो default की case में हमें क्या करना पड़ेगा अपना एक अलग से message देना पड़ेगा कि invalid input ठीक है invalid input करके हम डाल देंगे और उसके बाद definitely वह बाहर चला जाएगा अब हम क्या करते हैं कि इसके output को check कर लेते हैं ठीक है हमारा calculator तो त्यार है अब बोल रहा है कोई एक option करो मैं 1 देता हूं तो बोल रहा है addition equal to 8 देख रहे हो न आब अब आपको पता होना चाहिए कि a और b की value क्या थी 5 और 3 5 plus 3 8 होता है अब दुबारा से run करके हम check कर लेते ह मान लो में 2 डालता हूं तो क्या हुआ subtraction equal to 2 मतलब 5 में से 3 minus किये तो 2 आएगा अब एक बार दुबारा run करके जाए कर लेते हैं 3 press किया मैंने तो क्या answer है 15 means 5 into 3 15 और अगर दुबारा run किया और 4th press किया तो क्या होगा division equal to 1 5 को 3 से divide करेंगे तो 1 answer आएगा quotient और अगर for example मैं 7 डाल देता हूं तब क्या होगा तो बोरा invalid input तो इसका मतलब यह हुआ के invalid input है अब इसको थोड़ा से advance बनाने के लिए मैं while loop use करूँगा do value जिसकी मदद से यह होगा कि मुझे अगर बहुत सारे operations at a time perform करने मला addition भी देखन है subtraction भी और multiplication भी तो वो कैसे possible होगा तो मैं क्या करूँगा इस पूरे code को एक do while loop के अंदर डाल दूँगा do और ऐसे कर दूँगा ठीक है अब यह सारा जोए यह मैं copy paste करके इसके अंदर डाल दूँगा यह आगे इसके अंदर ठीक है और यहाँ while में condition डाल देता हूँ जिस condition के अंदर क्या होगा जैसे जो भी character वो choose कर रहा है नहीं यहाँ पर ठीक है अब उसके लिए मुझे एक अलग से option बनना पड़ेगा कि वो कब exit करना चाता है मतलब यह operation से बाहर निकलना चाता है यहाँ backslash end होगा तभी वो next line में आएगा ठीक है तो अब उसके बाद क्या होगा कि यहाँ पर फिफ्ट नमर पे भी हमें एक message डिस्पले करना पड़ेगा कि फिफ्ट option जब choose करें तो क्या होगा तो हमें सिर्फ एक message देना है thanks का बाकी कुछ नहीं करना है ठीक है thanks करके break कर देना है ठीक है और उसके बाद condition में हम यह डालेंगे कि जब तक ch not equal to 5 जब तक ch not equal to 5 है तब तक यह चलता रहेगा जैसे ही ch equal to 5 हुआ तो इसका user चाह रहा है exit होने में exit होना चाह रहा है तो वह बाहर निकाल देगा मतलब case 5 execute होगा thanks करके उसको बाहर निकाल देगा और यह भी निकाल देगा ठीक है तो एक बार हम output देखते हैं इसका क्या कुछ error आ रहा रही है या नहीं अब हम देखते हैं यह देख सकते हो आप एक problem आगी one के आगे हमने backslash and डाल दिया one से पीछे डालना है ठीक है तो अब देखते हैं okay for example मैंने डाला one तो addition होना चाहिए तो यह addition perform हो गया addition addition equal to 8 अब यह दोबारा choose one option और invalid option खुद उसने डाल दिया ऐसा क्यों और फिर यह तीसरी बार options शो होगे इसकी एक वज़ा है वज़ा यह है कि जैसे हम enter की press करते न तो next time जब loop चलता है तो यह character में scan हो जाता है वही enter की ठीक है तो हम क्या कर सकते हैं यहां एक होता है f flush तो f flush नाम का function जो होता है वह उसको option equal to 8 और दुबारा से listing आ गए options की कि अब आप नया option क्या चूज़ करना चाते हैं मैं 2 यूज़ करना चाता हूं तो मुझे subtraction भी आ गए 3 चूज़ किया multiplication भी आ गए 4 चूज़ किया तो उसका division भी आ गया अब मान लो 6 चूज़ करता हूं तो यह बोल रहा है कि invalid option और अगर 5 चूज़ करता हूं तो मैं यहां से exit होना चाहिए था ना तो क्यों नहीं हुआ 5 में exit नहीं हो रहा है ओके यहां पर यह जो 5 है न यह character है ठीक है न तो इसको single coat में डालना आपको 5 को single coat में डाल देना है तो अब उसके बाद अगर आप अब देखोगे तो जैसे मैंने 1 डाला यह आ गया अब 5 डालता हूं तो मैं exit कर जाँगा यह देखो thanks आ गया और अब यह program complete हो गया अब दुबारा वो listing वाला नहीं आया तो मुझे लगता है यह switch case का जो हमने calculator create किया यह बिल्कुल easy था और आपको समझ में भी आ गया होगा इसमें कोई मुश्कल वाली बात तो है अगर कहीं समझ में ना आ रहा हो तो definitely आप comment section में मुझे पूछ सकते हो कि क्या इसमें कोई issue है यह मैं definitely आपकी help करूँगा तो first of all आप इसी program को अपने computer में run करके देख लें ताके आप यह पता कर सको कि क्या आपका output आ रहा है या नहीं और एक और बात मैं additionally आपको बता दूँ तो for example f flash नाम के function से आपकी problem solve नहीं हो रही है तो आप एक और यहा statement लिख सकते हो वो यह है कि while get care कि वो जो character उसने बोला ना आपको तो उसको आप यहीं पर खतम कर दो not equal to backslash end क्योंकि वो new line को यह दोबारा read कर रहा था ना accept कर रहा था आपने यहाँ पर उसको while loop में ही खतम कर दिया तो यह statement अगर आप लिखो के तब भी आपकी वो error solve हो जाएगी ठीक है error का मतलब यह हुआ कि वो character enter key जो है वो buffer में store हो रही है actual में और buffer में store हो करके यहाँ scan हो रही है तो आप इन दोनों में से कोई वी जो चला वो यूज करना है अगर आपको फिर भी issue आ रहा है फिर भी आप मुझे question पूछ सकते हो तो definitely आपको implement करना चाहिए implement करके यह आपको यह logic समझ में आएगा कि कहा issue आ रहा है कहा problem आ रही है ठीक है so that's it thank you so much for watching this video all the links of my video courses are below in the description which are absolutely free so in the next video we would learn new and wonderful things please subscribe this channel firstly to get the information of updated videos in the comment section you can write your feedback about the video and also write your queries if you have any have a nice day ahead